Welcome to my channel. ये देखिए, आज मैं आपको hairband का डिज़ाइन बनाना बताऊंगी। आप इस डिज़ाइन से hairband भी बना सकते हो, तोरण की पट्टी भी बना सकते हो, किस जैसे लेस का डिज़ाइन भी बना सकते हो। तो सबसे पहले क्या करना है, हमने crochet पे नोट बांध ली है, एक चेन ले ली है। crochet आपने उनके हिसाब से लेना है। ये मैंने 3.50 mm crochet लिया हुआ है। अब हमने एक, दो, तीन, चार, ये पाँच, फाइव चेन ली है। crochet पे दो बार ऐसे धागा लपेटेंगे और इसमें हमने जाके फर्स्ट वाली चेन में डाल के ट्रिपल crochet बनाना है ऐसे। फिर से देखिए, दो दो करके हम निकालेंगे तीन बार, ये ट्रिपल crochet हो गया। ये देखिए, अब हमने दस चेन लेनी है, ten chain, two three four five six seven eight nine ten, दस चेन ले ली। crochet पे ऐसे धागा लपेटा, एक दो तीन चार, चौथे पे जाके आपने इसे देखिए, ये एक दो तीन चार, चौथे में हमने ऐसे crochet पे धागा लपेट देना है। चौथे जो चेन है उसमें जाके आपने crochet डाल के ऐसे डबल crochet बनाना है। दो बार धागा लपेटना है हमने, दो बार लपेट लिया और चौथे में जाके एक दो तीन चार crochet डाल के फिर से ट्रिपल crochet बनाना है। दो दो करके हम निकालते जाएंगे। ये देखिए, फिर से दस चेन लेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस, टेन चेन हो गई हमारी। ये दो बार धागा लपेटेंगे crochet के ऊपर, ये चौथे वाली उसमें जाके फिर से ट्रिपल crochet बनाना है। ये हमारे तीन बन गए। मैंने यहाँ पे नौ बनाए हैं, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ। जो मैं अभी बना रही हूँ ये छोटा साइज बनाऊंगी, सात बनाऊंगी इसमें फ्लावर। दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस। फिर से ध्यान से देखिए, दो बार crochet पे हमने धागा लपेटना है और चौथी चेन में जाके एक दो तीन चार, चौथी पे जाके आपने crochet डाल के ट्रिपल crochet बना देना है। तो हमने ये तीन चार बना लिए हैं, तीन और बनाने हैं, तो मैं बना के फिर दिखाती हूँ आपको। मैंने सात बना लिए हैं ये ऐसे, ये देखिए। तो अब देखिए अब क्या करना है, यहीं से हमने फ्लावर बनाना शुरू करना है। तीन चेन लेनी है, एक दो तीन।
और तीन चेन लेने के बाद crochet पे हमने धागा ऐसे लपेट के यहाँ crochet डाल के ऐसे लंबा करके धागा खींचना है। दो, यहाँ पे हम ऐसे उंगली रख लेंगे, तीन, चार, ये पाँच, इन्हें हमने एक छोड़ के ऐसे निकाल लेना है। अब हमने दो का एक कर देना है, ठीक है। अब देखिए अब क्या करना है हमने, अब ये जो हमने चेन ली है यहाँ पे, इसके अंदर ये, इसके अंदर हमने crochet डालना है, लेकिन पहले हमने धागा लपेटना है crochet के ऊपर, फिर crochet इसके अंदर डाल के हमने हाफ डबल crochet करना है तीन बार। ये थ्री टाइम हो गया हाफ डबल crochet, ठीक है। अब फिर से देखिए crochet पे हमने ऐसे धागा लपेटना है, इसके अंदर crochet डाल के फिर से ऐसे थोड़ा लंबा खींच के लेके आना है। दो हो गया, ये तीन, ये चार, ये पाँच, पाँच को हम निकाल देंगे, ये दो है, दो का एक बना देंगे। अब हमने यहाँ पे डालना है, तीन चेन ले लेंगे पहले, एक दो, सॉरी तीन चेन नहीं लेनी है, यहाँ पे नहीं लेने हैं, तीन चेन हमने शुरू में ही लेनी है। अब हमने डायरेक्ट ही यहाँ पे फ्लावर बनाना है, crochet से डाल के धागा लपेट के इसके अंदर crochet डाल के फिर हमने ये हाफ डबल crochet करना है। ये देखिए फिर से इसके अंदर डालेंगे और तीन का एक बना देंगे, फिर इसके, इसके अंदर डाल के तीन का एक बना देंगे। ये जो खाली स्पेस है इसके अंदर डाल के हमने बनाना है। अब फिर से देखिए, अब फिर से इसके अंदर इसे पास पास में कर लेंगे, धागा ऐसे लपेटेंगे crochet के ऊपर, फिर से ऐसे थोड़ा लंबा खींच के लेके आएंगे, एक दो तीन चार, ये पाँच, पाँच को हम एक साथ निकाल देंगे, दो है जो अब इनको निकाल देंगे। अब फिर से हमने crochet पे ऐसे धागा लपेट के इस खाली स्पेस में crochet डाल के फिर से हाफ डबल crochet करना है। ये तीनों को एक साथ निकाल देंगे, ये हमारा हाफ डबल crochet हो गया। फिर से यानी कि तीन टाइम हमने ऐसे ही करना है। ये देखिए हमने चार बनाने हैं, तीन बन गए हैं। अब फिर से देखिए crochet इसके अंदर डालेंगे, धागा ऐसे लंबा खींच लेंगे, फाइव टाइम, थ्री फोर, ये फाइव, सबको एक साथ निकाल देंगे, दो को अब एक साथ निकाल देंगे, धागा ऐसे लपेटेंगे, इस खाली स्पेस में crochet डालेंगे, फिर से हाफ डबल crochet बना देंगे।
फिर से हाफ डबल crochet बनाएंगे, तीन बार हम यहाँ पे हाफ डबल crochet बना देंगे। अब देखिए ये हमारा एक साइड का ये डिज़ाइन बन गया है। अब हमने चार चेन लेनी है, एक दो तीन चार, मेक फोर चेन। अब इसमें डालकर स्लिप नोट से ज्वाइन कर लेना है। ये देखिए ये हमारा एक साइड का बन गया है। अब देखिए अब क्या करना है, अब हमने यहाँ से दो बार धागा लपेट के इसके अंदर ज्वाइन करना है दूसरे वाले में। अब हम दो दो बार करके इन्हें निकाल देंगे, ऐसे ऐसे और ऐसे, ठीक है। अब ये हमारा, अब हम इसके अंदर फिर से पफ स्टिच बनाना शुरू करेंगे। एक दो तीन चार, ये पाँच, जैसे हमने पहले बनाया ही है बस वैसे ही बनाना है हमने। ये हमने निकाल लिया, अब दो का एक कर देंगे। अब फिर से देखिए अब हमने धागा लपेटना है इसके अंदर, ये जो हमारी हमारी चेन बनी है इसके अंदर हमने crochet डाल के फिर से हाफ डबल crochet बना देना है। फिर से देखिए इसके अंदर crochet डालेंगे, अब हम तीन का एक बना देंगे ऐसे, ठीक है। फिर से देखिए इसके अंदर crochet डालेंगे, धागा थोड़ा लंबा खींचेंगे और यहाँ पे उंगली रख लेंगे, दो बार हो गया, तीन चार, ये पाँच, पाँच को हम एक साथ निकाल देंगे, फिर दो रहते हैं इनको एक साथ निकाल देंगे, धागा ऐसे लपेटेंगे, इस खाली स्पेस के अंदर हमने crochet डाल के यहाँ पे हाफ डबल crochet बना देना है तीन बार, three time half double crochet बना देंगे, ठीक है। अब ये दो बन गए हैं, फिर से देखिए इसके अंदर डालेंगे crochet, दो तीन चार, ये पाँच, एक साथ निकाल देंगे, दो को एक साथ निकालेंगे, फिर crochet से डालेंगे ऊपर, धागा लपेटेंगे crochet के और फिर से यहाँ पे हाफ डबल crochet बना देंगे, ठीक है। ये थ्री टाइम हो गया। ये हमारे यहाँ पे तीन बन गए हैं, एक और बनाना है हमने। crochet ऐसे डालेंगे, ध्यान से देखिए, दो बार हो गया, ये तीन, ये चार, ये पाँच, फाइव टाइम हमने लूप बनाने हैं। ये दो का एक कर देंगे, crochet पे हम ऐसे लपेट के फिर से हाफ डबल crochet बना देंगे, three time half double crochet बना देंगे।
अब फिर से एक, दो, तीन, चार चेन लेके ये हमारे चार बन गए हैं। इस तरफ हमने चार बनाने हैं और अब crochet इसमें डाल के हमने ये ज्वाइन कर लिया है। ठीक है, अब हमने ये देखिए ये हमारे फ्लावर बनने शुरू हो गए हैं। ये दो बन गए हैं। अब इसमें बनाना है हमने। ठीक है, इसके बाद इसमें बनाने के बाद हमने इसमें बनाना है। ये चेन हम सीधी कर करके इसमें फ्लावर बनाते जाएंगे। तो हमने ये सारे कंप्लीट कर लेने हैं ऐसे एक तरफ बनाने के बाद फिर हमने दूसरी तरफ भी ऐसे ही बनाने हैं। तो चार हमारे इस तरफ बन जाएंगे। ये जो राउंड है इसको हमने चार फ्लावर ऐसे बना के कवर करना है, जैसे यहाँ बनाया है। दोनों तरफ चार चार बनेंगे। जैसे एक तरफ बनाएंगे वैसे ही हम दूसरी तरफ भी बनाएंगे। तो मैं दूसरी तरफ ये पूरा कंप्लीट करके फिर दिखाती हूँ। सेम रहेगा, इसमें कुछ भी चेंज नहीं करना है। ये हम लास्ट में पहुँच गए हैं बनाते हुए। ये बना लिए हैं एक, दो, तीन, चार, इस तरफ चार हमने ये फूल बनाए हैं। ये एक चेन ले ली है। अब मैंने यहाँ पे ये ट्रिपल crochet करते हुए तीन बार ये बनाया है फ्लावर। अब एक चेन ले ली है, यहाँ पे हमने चार चेन लेनी है, दो, तीन, चार चेन ले, जैसे हमने पहले स्लिप स्टिच से ज्वाइन किया था वैसे यहाँ पे crochet डाल के स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे ऐसे। अब यहाँ पे हमने चेन बनानी है, ये डोरी बनानी है बांधने के लिए पीछे को। तो एक, दो, यहीं से हम डोरी बना लेंगे। तीन, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, ये हमने तीस चेन बनाई है। तीस चेन बनाने के बाद हमने यहाँ पे थोड़ा सा धागा ऐसे लंबा खींचेंगे, इस चेन में हम डाल के ऐसे दो, तीन, चार, पाँच, ये छः। अब हमने साथ ही निकाल देना है इन सभी को, यहाँ पे लोक लगा देंगे। ठीक है, उसके बाद एक, दो, तीन, चार चेन लेके हमने इसके अंदर ऐसे स्लिप स्टिच से ज्वाइन कर देंगे। ठीक है, अब ऐसे ही हमने क्या करना है, ये चेन बनाते हुए एक बार हम फिर से यहाँ से स्लिप नोट से हम ऐसे ये डाला, ऐसे इसमें से निकाल दिया, ये डाला, स्लिप स्टिच करते हुए हमने यहाँ से फ्लावर हमने शुरू किया था, यहाँ से हमने डोरी बनानी शुरू की थी, वहाँ तक जाएंगे हम।
ऐसे हर एक चेन में ऐसे crochet डालेंगे, धागा खींच के ऐसे निकालेंगे, ये ऐसे ऐसे ही इसको बनाते हुए हम यहाँ तक आ जाएंगे। इसको यहाँ पे जब हम पहुँच जाएंगे तो जैसे ये चार फ्लावर इस तरह बनाए हैं, पत्तियाँ बनाई हैं हमने, फूल से बने हैं, तो चार चार हमने यहाँ पे सामने को बनाते जाना है। और इस तरफ जाकर फिर से हमने ऐसे ही जैसे ये डोरी बनाई है ऐसे ही हमने इस तरफ भी बनानी है, ठीक है। अब और आपको बताने की ज़रूरत नहीं है, जितना बताना मतलब वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा अगर मैं इस तरह भी आपको बनाना बताऊंगी। सेम रहेगा इसी जो ये लूप है ये हमारा बना हुआ है गोल गोल, इसके अंदर हमने ऐसे ही चार चार पत्तियाँ जी बनाते जाना है। तो मैं कंप्लीट करके एक बार फिर आपको फाइनल लुक बता दूँगी। बन के ये ऐसा लगता है, कंप्लीट हो गया है बन के। और मैंने आपको बता दिया है कैसे ये फ्लावर बनाने हैं, कैसे डोरी बनानी है। तो अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद आता है तो आपके नवरात्रों में आप इस डिज़ाइन को डालकर कन्याओं के लिए आप गिफ्ट बना सकते हो। कुछ भी आप बना के, जैसे hairband बनाइए तो आप कन्याओं को ये दे सकते हो। आप चाहे thread से बनाइए चाहे wool से बनाइए, तो easy है बनाना, बिगनर भी easily से बना सकते हैं। और अगर आपको आज का video pasand आता है तो ek like ज़रूर करें और मेरे channel को subscribe करें, बेल आइकॉन के बटन को ज़रूर से प्रेस कर दें। Thank you.